उमीद करता हूँ सब कुछ बढ़िया चल रहाओगा दोस्तों आपके जिन्दगी में दोस्तों आजकल जो जमाना है वो है स्पोर्ट्स का और साथ ही एक से बढ़कर एक खिलाडी आज दुनिया में आ रहे हैं आज से कुछ साल पहले तक कहा जाता था कि खेलोगे कुदोगे तो बनोगे खराब और पड़ोगे लिखोगे तो बनोगे जनाब लेकिन आज ये बात बदल गई है जी आप खिलाडी किसी से कम नहीं है उनका नहीं फेम काफी है दुनिया में लेकिन दोस्तों ये लोग महनत भी बहुत करते हैं तब जाकि ये नेक्स लेवल परफॉर्मेंस दे पाते हैं आज मैं आपको कुछ ऐसे ही चौक क्लास परफॉर्मेंस करने वाले स्पोर्ट्स परसन से मिलवाने जा रहा हूँ दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट करूँगा प्लीज इस वीडियो को एंड तत देखेगा कोडिनेशन है दोसवे नजारा है साउथ कोरिया का जहाँ पर इस तरह से बास्केटबॉल कोर्ट पर लड़किया डांस कर रही है दीगे दो ये चार लड़कियों के संग कोडिनेशन करना इतना मुश्किल नहीं होता है लेकिन जब बात आती है सौ लड़कियों की तो कही न कहीं मामला बदल जाता है क्या दो वही लड़कियों ने कमाल करके दिखा दिया आप देखें कैसे इन्होंने कमाल करते हुए बंदास चांस किया दोस्व आपने बैक फ्लिप करते हुए बहुत सा है लोग को देखा होगा लेकिन आज मैं आपको दिखाता हूँ कैसे यहाँ पर एक स्पोर्ट्समैन ने अपनी बैक से बैक फ्लिप करके दिखाया है आप देखें किस तरह से इन्होंने कमाल कर दिया क्या बात है इसे कहते है टैलेंट आप देखें कैसे इन्होंने ट्रिपल बैक फ्लिप करके दिखाया है दूसरे ट्रिक करना किसी के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं है लेकिन इन्होंने यह बहुत ही कमाल के तरीके से करके दिखाया आप देखे कैसे यह हवा में उचले और उसके बाद जिस तरह से भाई सहाब बैक फ्लिप इन्होंने लगाई वो वाकई में कावले तारीफ हैं आपको कैसे लगी मुझे कमेंट कर सकते हैं अब मैं आपको दिखाता हूँ निउजलैंड में एक ऐसी जगा जहां पर है धलान आप ये देखे कैसे यहाँ पर गाड़िया नीची की तरह आ रही है आप देखे आपको खुदी ये मैनेज करना होता है कि आप किसी से कहीं टक्कर ना खा जाएं ये नजारा वाकई में बहुत कमाल का होता है इसमें कोई शक नहीं है आप देखे कैसे कुछ लोग यहाँ पर रिस्क लेते हुए पहार से उतर रहे हैं इन्हें कुछ करना नहीं होता है ये गाड़ी खुद बे-खुद नीचे उतर रही है क्या आप नमबर फोर दोस्तों आप ये नजारा देखे यहाँ पर एक लड़की की और कार की रेस हो रही है आपको लगेगा यार कार ही जीतेगी इस रेस को दो लेकिन दोस्तों ये रेस अला गया है आप देखे जैसे ही यहाँ पर रेस की शुरुआत होती है लड़की 30 स्पीट से भागती है आप देखे कैसे लड़की स्पीट से भाग रही है और उसके बाद इन्हें वापस आना होता है कि जो कार चला रहा है वो रिवर्स गेर लगा कर लड़की को पीछे लाते है आपको लग रहा हो गया है लड़की ए रेस जीत जाएगी लेकिन एंड में देखे क्या होता है यहाँ पर आपको इस गाड़ी के टेक्नोलिजी के बारे हैं पता चल गया होगा यह कितनी कमाल की है आप यह देखे गाड़ी कैसे लड़की को पीछे छोड़ देती है क्या पार दोस्तों हमने कई बार स्पोर्ट में कुछ ऐसी परफॉर्मेंस देखी है जिसको देखने के बाद हमें यही लगता है आज तो मतलब कमाली हो गया आप देखे यहा भी कुछ ऐसे ही देखने को मिलेगा आप देखे्चे यहांपर किस तरह से दो बॉउक्सर्स बॉखसिंग कर रहे है मुकाबले जैसी शुरू होते है उसके बाद आप देखे क्या होता है यहाँ पर किस तरह से एकी जटके में मैच भाईया खत्म करती है चाहता है आप देखें कैसे यहाँ पर एकी मुक्के में आपोसेट खिलाडी को मार कर नीचे गिरा दिया गया आप देख सकते हैं कैसे मुकाबला शुरू होने से पहले खत्म हो गया इसे कहते है टैलेंट नमबर सेक्स दोस्ता मैं आपको दिखाता है एक और इसी कमाल की वीडियो जिसको देखने के बाद आप कहेंगे या यह तो वाकरी में कमाल की चीज है देखें कई बार स्पोर्स व्यूमेन को मॉडल बनाने की कोशिश नाकाम हो जाती है आप देखें कैसे यहाँ पर यह महिला खिलाडी को कहा गया था कि मॉडलिंग करनी है ठीक है और किस तरह के कपड़े पहनने है लेकिन आप देखें यह किस तरह से पने आपको तयार करती है क्या ही का जाए बहां इनके बारे में वाकरी में कमाल कर दिया आप देखें कैसे इनको पटाया जा रहा है क्या आपको कैसे कपड़े पहनने थे हो जाता है भई कई बार स्पोर्स वीमन के साथ भी इस तरह की खटना है होई जाती है आप देखें कैसे इगल इनकी स्टिक पराकर बैट गया और उसके बाद यह भी देखें कैसे ओड़ गया आप यह देखें कि उपर से दुनिया भाई कैसे लगती है वाकही में कमाल का नजार आ यार इसमें कोई शक ने दोस्तों मैं आपको दिखा रहूँ एक और इसी फोटो जिसको देखने के बाद आप कहेंगे यार आज से पहले मैंने ऐसा सीन कभी भी नहीं देखा आप यह दिखें कैसे बाइक की रेस यहाँ पर हो रही है आप देखिए यहाँ पर कैसे कमाल का ट्रैक बनाया गया है लेकिन जिस तरह से यहाँ पर एक भयानक एक्सिडेंट हो गया वो भी आप देखे है यहाँ पर एक बाइक ड्राइवर पूरी तरह से ट्रैक से नीचे गिर गया उसके बाद जो होता है मतलब वो तो अलगी घटना यार यहाँ पर पहले बिचारा जो बाइकर है उसके बाइक नीचे गिरी उसके बाद जो दूसरी बाइक चलाने वाले थे उनकी बाइक भी दुरखटना के शिकार हो गए आप यहाँ देखे कैसे यह दोनों ही बाइक एक दूसरे के से नाच रही है आप इसको देखके समझेए भाई जात तेज गाड़ी ना चलाए नहीं तो नजर हटी तो खटना खटी अब मैं आपको दिखा रहा हूँ कुछ ऐसी चीज जिसको आपने यहाँ से पहले कभी नहीं देखा होगा आप देखें कैसे यहाँ पर जो बंदा है यह बास्केट बॉल को अंदर पॉइंटर मारता है गेन कैसे रोल कर जाती है क्या बात है आप देखें कैसे यहाँ पर पूरी तरह से रोल करती हुई एंड में बास्केट में चली गई यहाँ पर जो खिलाड़ी है उसको शायद असा लगा होगा यह जो बॉल है बासकट में नहीं जाएगी लेकिन देखिए अट दियाट यह कैसे बासकट में जाती है दोसके वीडियो भी कुछ ऐसी ही है आप देखें कैसे यहाँ पर बासकट की जा रही है वो भी पीछे सही क्या बात है आप देखें कैसे यहाँ पर पीछे से गेन को थ्रोक किया गया इसे कहते हैं वाई स्किल कई बार इस तरह की चीज़ें देखने को मिली जाती है कहा जाता है कि कुछ खिलाड़ी वाकई में कमाल के होते है और यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही देखने को मिला दोस्तों जब बात आती है टैलेंट की तो आपको यह फुटेश जरूर देखने चाहिए आप देखें कैसे यहाँ पर यह इंसान स्केटिंग कर रहा है आप देखें किस तरह यह बंदा जो कमाल के स्किल अपनी दिखा रहा है क्या अब भात है मैंने आज तक किसी को भी यार इस लेवल के स्केटिंग करते हुए नहीं देखा क्या आपने देखा है यह वाकई में सबसे अलग है कमाल है यह बहुत ही चुदा है इसे कहते हैं Solid Fog आप सोच सकते हैं इस काम को करने के लिए कितनी मेहनत भाई इन्होंने की होगी एक बाव तो तय है जो यह काम करके दिखा रहा है वो किसी के लिए भी करना आसान नहीं है इन्हें देखकर ऐसी लगता है कि यह इस गेम को जीते हैं नमबर 12 दोस्तों आपने कई लोगों सर्फिंग करते हुए देखा होगा लेकिन अब जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ न वो सबसे अलग है आप यह देखे कैसे सर्फिंग कर रहे हैं क्या बात है इस समंदर की लेरों में बहयां गोतय लगा रहे हैं आप देखे कैसे यहां पर यह कमाल की अपनी स्किल्स दिखा रहे हैं कहते हैं कि यह बैव 64 फीट की थी जी हां लेकिन इन्हों ने इस सफलता पूर तरीके से इसको पूरा कर लिया ऐसा लग रहा था कि ये कहीं न कहीं वेव में हो सकता है फस जाए लेकिन जिस तरह से इनों ने भाई करके दिखा इस सर्फिंग वो वाकई में काबले तारीफ है आप देखें कैसे इनों ने याँ पर सबका दिल चीत लिया कमाल की परफॉर्मेंस नमबर थर्टीन दोस्तों कुछ लोग इस दुनिया में आते ही भाई कमाल करने के लिए आप देखें कैसे आप इस महिला ने पैसो को मशीन से भी जाती स्पीट से भाई काउंट करके दिखाया आप देखें कैसे आप इनों ने सब को चौका दिया वागे में बहुत टैलेंट है यार इस तरह का काम हर कोई नहीं कर सकता इनको देखकर तो एकी बात कही जाएगी आप जो चाहते हैं आप उसे हांसल करते हैं आप देखें कैसे नों ने नोटों को 30 से काउंट किया अब मैं आपको दिखाता हूँ कैसे दुनिया के सबसे बेस्ट खिलाडी भी अपने गेम से अगर खुश ना हो तो भाई या गुस्त से लाल हो जाते हैं बिल्कुल टमाटर की तरह अब मैं आपको दिखाता हूँ वही क्यों कहा जाता है फॉर्मुला वन को दुनिया की सबसे खतरनाक रेस आप यह देखें यहां पर आप देख सकते हैं कैसे एक बंदा जो अपनी कार को 300 से भी जात 3 स्पीड से चला रहा है 300 किलो मेचा पर आर की स्पीड से या फिर उससे भी 30 से चला रहा है और देखती देखते भई पूरी की पूरी गाड़ी में आग लग जाती है कहते हैं इस तरह की घटनाए पहले के जमाने में जब होती थी तो इसमें ड्राइवर की जान चली जाती थी लेकिन आप देख सकते हैं किस तरह से गाड़ी से निकल के बाहर आते हैं क्या बात है यह वाकई में बहुती ज़्यादा साहसिक ट्राइवर थे नमबर 16 अब मैं आपको कुछ असा दिखाने जा रहा हूँ अच्छे दोस्तों खेल में देखें सिर्फ फिजिकली फिट होने से आजकल कुछ बिनी होता है आपको बाहस मेंटली भी फिट होना पड़ता है आप सोचे ना जिस इवेंट के लिए आपने अपना सब कुछ दे दिया हो जिस टॉर्णमेंट में जीत पाने के लिए आपने अपना खून पसीना एक कर दिया हो अचाना कि कॉम्प्टिशन वाले दिन अगर आपकी तवियत खराप हो जाए तो सोचे आप क्या करेंगे सोचे जिस मैंच में सबने अपनी टीम से उम्मीदे लगा रखी हो इस मुकाबले में आपकी टीम जीतेगी ही जीतेगी लेकिन अगर आप हार चाएं तो हम खेलना नहीं छोड़ देते हैं है ना स्पोर्ट समय सिर्फ एंटिटेन ही नहीं करता बलकि हमें जीना सिखाता है इसमें कोई शक नहीं दोस्तों दूसरी कहानी भी फुटबॉल की ही है आपको बता दूं 2016 में यॉर्प कप में इंगलेंड के सामने आइसलेंड की चनौती थी सब को पता था कि इंगलेंड बहुत ही मजबूट टीम है और उनके सामने आइसलेंड की एक नहीं चलने वाली ऐसे में सबको लग रहा था कि यार यह जो मुकाबला है ना यह एक तरफा ही होने वाला है लेकिन दोस्तों इस मैच के रिजलेंड कुछ ऐसा हुआ जो कोई सोच में नहीं सकता था जो यहां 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 भी इंगलेंड को हार कर सामना करना पड़ा क्या भी यकीन कर सकते हैं एक ऐसी टीम जो की पहली बार कोई बड़ा मुकाबला खेल रही थी उसने फुटबॉल की सबसे बड़ी टीम में से एक यानि कि इंगलेंड को दो एक से हरा दिया दोस्तों कहा जाता है जो जीत थी आइसलेंड के यहांस के लिए सबसे ज़्यादा यादकार थी यहां से इस छोड़ी टीम को भरोसा हो गया कि यह बड़ी बड़ी टीमों को भी हरा सकती है बस जरूआता है हिम्मत के संग खेलने की दोस्तों WWE की बात ही अलग होती है है ना यहां कौन किसको हरा दे कहना मुश्किल होता है लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूँ जब 2006 में खली अपना नाम बनाने के कोशिश कर रहे थे उसी समय रे मिस्टीडियो WWE के बहुत बड़े स्टार हुआ करते थे सबको ऐसा लगा कि खली कोई आसानी से हरा सकते हैं लेकिन कहानी कुछ और ही हो गई ये बात 100% सच थी कि खली रे मिस्टूडियों से बहुत ज़ाद तकड़े थे लेकिन ये ये बात सच थी कि उनके पास कोई खास एक्स्पिरेंस नहीं था जबली जबली वीखा अब मैं आपको दिखाता हूँ एक और ऐसी फोटो जिसको देखने के बाद आपको बहुत नसीहाने वाली है आप ये नजारत देखिए अमेरिका का है कैसे पोडियों पर बुला कर खिलाडियों को प्राइस देनी की बात की जा रही है सबको भी आईके करके बुलाए जा रहा है चलो आओ जल्दी आओ लेकिन तेज गती से हवा आती है और जो अनाउंसर होती है उनकी सकट भई उड़ जाती है आप ये देखे कैसे उनकी सकट पूरी उपर उड़ गई वो तो अच्छा हुआ समय रहते हुआ मैडम ने समभा लिया अग तुम्हें कसम है इस वाली क्लिप को दोबार रिपीट करके मत देखना ठीक है आगे मेरी बास सुनो मैं आगे क्या बता रहा हूँ ऐसी घटाए होती रहता आप ये देखो यहाँ पर दो महिला टीम के बीच मैच खेला जा रहा है लेकिन फिर जो हुआ उसको देखकर सारे हैरान हो गए आप यहाँ देखे कैसे दो लड़किया एक दूसरे के उपर गिर जाती है वही गेम में इस तरह की चीज़ते देखने को मिल जाती है लेकिन यह वाकई में कमाल की बात थी यहाँ पर जो हुआ वाकई में हद हो गई अब इनका हाँ देखो कांग यह पार्ट अफ गेम है यार यह देखे यहाँ पर हजारों की संक्या में लोग आए हुए स्टेडियम में मैच देखने के लिए कि देखे लोग फुल आन इंजॉय कर रहे थे सब को लग रहा था कि मैच का रोमांच चरम पर है लेकिन दोस्तों अचानकी रेफरी ने मैच को बीच में रुकवा दिया जी हाँ यह देखे मैच बीच में रोकना पड़ा आप सुचोंगे भाई वज़ा कि आती आखे मैच को बीच में क्यो रोकना पड़ा देखे मैच को दादू मैच रेफरी को ऐसा शक हुआ कि कुछ गड़ पड़ है उन्हें लग रहा था कि एक खिलाडी शायद चीटिंग कर रहा है दोस्तों जैसे ही रेफरी ने खिलाडी से कहा क्या आपने गलफ दिखाईए वैसे ही ओखिलाडी डर गया आप जानते हैं उसने क्या किया था इस खिलाडी ने अपने हाथों में गम लगाई हुई थी यानि कि एक ऐसा पदार जिससे की गेंद उसके गलफ में आकर चिपक जाती थी लेकिन दोस्तों आपको जान का हिरानी होगी इस खिलाडी ने बड़ी ही चतुराई से अपनी गर्दन के ओपर चिपका हुआ गम लगाया हुआ था जी हाँ दोस्तों जिसकी वएसे वो बार बार अपनी गर्दन को छूता था और गेंद के साथ छेल शाल करता था दोस्तों ये है जिमनास्टिक की महान महिला खिलाडी इन्होंने कई साए ट्रॉफी अपने नाम की है क्या आप कल्ब ना कर सकते हैं कि इनके साथ क्या हुआ होगा दोस्तों इनकी बेस्ट फ्रेंड इनके साथ ही जिमनास्टिक क्या करती थी लेकिन हो हमेशा ही इनके पीछे रहती थी ऐसे में ये हुआ कि जैसी अपनी ड्रिस्क्रिंग रूम में गई दिखारों एक और तस्वीर जो कि है बेस्बॉल गेम से आपको उदादू इस खिलाडी ने भी फैयानक चीटिंग की कहा जाता है कि अगर आप खेल से प्यार करते हैं तो स्पोर्ट्स्मेन स्प्रेट को आपको यकीनन फॉलो करना चाहिए और लोग करते भी हैं लेकिन आज के लैसा बहुत कम देखने को मिल रहा है दोस्तों आपको दादू बेस्बॉल गेम में चिपकने वाली किसी भी चीज़ का इस्तमाल करना बिलकुल गलत माना जाता है लेकिन दोस्तों कई लोग ऐसे होते हैं जिन्हों कोई फर्क नहीं पड़ता ची हां यह देखे इस खिलाडी ने कैसे गम को अपने हाथ में लगा कर रखा है कैसे इस खिलाडी ने बॉल पाच्छी ग्रिप बन जाए इसके लिए तरह तरह की चीज़ें इस्तमाल की लेकिन दोस्तों एंड में पकड़ा गया और तस मैचेस का बैंड छेलना पड़ा समझना बड़ा मुश्किल है कि आखर ऐसा क्यों करना है जब आपको पताए कि आप एंड में पकड़े जा सकते हैं आपकी बेज़ती हो सकती है आपकी इज़त जा सकती है लेकिन आजकल बहुत सारे खिलाडी ये बात समझने को तयार नहीं है स्लो मोशन में आपकी हर एक चालाकी पकड़ी चाती है इसलिए कहा जाता है अच्छा यही होगा आप मैनस से ही जीतने की कोशिश करें किसी चालाकी से नहीं क्योंकि बुरे कान बुरा होता है अमीद करता हूँ दोस्तों आपको यह एपसोड पुसंद आया होगा प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करें शेयर करें कोई राय देना चातें तो कॉमेंट कर सकते हैं चैनल सब्सक्राइब करें बैल आइकन प्रेस करें तक जब भी मैं अगली वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन जल्दी से आप तक पहुँच जाए मिलूँगा आपसे अगली वीडियो में तिल देन बाबाई चेक केर मेरी चैनल